तीसरे दिन के खेल में विराट कोहली के संघर्ष ने जीता सबका दिल, रचा इतिहास। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर हमारे चैनल में। दोस्तों, भारत और साउथ अफ्रीका के बीच पहले टेस्ट मुकाबले के तीसरे दिन का खेल खेला गया, जहां पर टीम इंडिया की तरफ से विराट कोहली का संघर्ष देखकर हर कोई उन्हें सलाम कर रहा है। तो दोस्तों, हम आपको बताएंगे कि आखिरकार विराट ने ऐसा कौन सी पारी खेली है, साथ ही इस तीसरे दिन के खेल का पूरा हाईलाइट भी बताएंगे। लेकिन दोस्तों, उससे पहले आप भी विराट कोहली के बेहतरीन परफॉर्मेंस को देखकर खुश है तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें और साथ ही साथ अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं तीसरे दिन के खेल का पूरा हाईलाइट शुरुआत से ही कि आखिरकार किस प्रकार से इस मुकाबले में विराट कोहली का संघर्ष देखने को मिला। तो दोस्तों, आज तीसरे दिन का खेल शुरू हुआ तो एक बार फिर साउथ अफ्रीका की टीम की तरफ से शुरुआत करने उतरे मार्को येंसन, तो उनके साथ थे शतकवीर डीन एल्गर। दोनों बल्लेबाजों ने एक बार फिर संभल कर शुरुआत की। हालांकि शुरुआती तीस मिनट में भारतीय गेंदबाज इन बल्लेबाजों के ऊपर हावी जरूर रहे थे, लेकिन इसके बाद यहाँ पर शानदार बल्लेबाजी करते हुए मार्को येंसन ने तेरहवें ओवर की चौथी गेंद पर एक शानदार चौका मिड विकेट की तरफ लगाया। तो वहीं पर इसी ओवर की पांचवीं गेंद पर भी उनके बल्ले से एक और शानदार चौका निकला और बैक टू बैक दो चौके प्रसिद्ध कृष्णा के लगाकर सारा प्रेशर को उन्होंने रिलीज कर दिया। इसके बाद दोस्तों पिचहत्तरवें ओवर की दूसरी गेंद पर डीन एल्गर के बल्ले से भी एक कमाल का चौका देखने को मिला और इसी के साथ शानदार बल्लेबाजी करते हुए उन्होंने अपने 150 रन भी पूरे कर लिए। कमाल की बल्लेबाजी रही डीन एल्गर की, लेकिन दोस्तों 150 रन बनाने के बाद भी उनका बल्ला चलता रहा और उनके बल्ले से एक और शानदार चौका यहां पर कट शॉट के जरिए देखने को मिला, जहां पर भाग्यशाली जरूर रहे एल्गर, लेकिन उन्हें एक और शानदार चौका मिला। इसके बाद दोस्तों शानदार बल्लेबाजी करते हुए मार्को येंसन ने भी कमाल का शॉट खेला और गेंद को एक बार फिर बाउंड्री लाइन के पार भेजा और शार्दुल ठाकुर की गेंद पर शानदार चौका उन्होंने भी जड़ दिया। तो वहीं पर इसके बाद दोस्तों एल्गर और दोनों बल्लेबाजों के बीच शानदार पचास रनों की पार्टनरशिप भी पूरी हो गई और भारतीय टीम पहले घंटे में कोई भी सफलता प्राप्त नहीं कर पाई। वहीं पर इसके बाद डीन एल्गर के बल्ले से एक और शानदार चौका शार्दुल ठाकुर की गेंद पर देखने को मिला, जहां पर उन्होंने कमाल का शॉट खेलते हुए कवर ड्राइव के जरिए चौका जड़ दिया। तो इसके बाद दोस्तों अट्ठाईसवें ओवर की आखिरी गेंद पर मोहम्मद सिराज की गेंद पर लगाए एक शानदार चौके के साथ मार्को येंसन ने भी कमाल का परफॉर्मेंस करते हुए अपना शानदार अर्धशतक पूरा कर लिया। ये उनके लिए एक बड़ी उपलब्धि थी इस मुकाबले में। तो वहीं पर इसके दोस्तों एल्गर ने एक बार फिर शानदार बल्लेबाजी करते हुए नवासवें ओवर की पहली गेंद पर एक शानदार चौका शार्दुल ठाकुर की गेंद पर जड़ दिया। तो वहीं पर इसके बाद नब्बे ओवर की दूसरी गेंद पर भी रविचंद्रन अश्विन की गेंद को मार्को येंसन ने शानदार तरीके से ड्राइव किया और एक्स्ट्रा कवर की तरफ एक और शानदार चौका जड़ दिया। इस चौके के साथ ही दोनों बल्लेबाजों के बीच शानदार एक गेंदों पर सौ रनों की पार्टनरशिप पूरी हो गई। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर शानदार तरीके से तिरानवे ओवर की चौथी गेंद पर एल्गर ने एक और शानदार चौका लगाया यहाँ पर शार्दुल ठाकुर की गेंद पर। यह भी एक कमाल का शॉट था। लेकिन इसके बाद पिचानवे ओवर की पांचवी गेंद पर टीम इंडिया को आज के दिन की पहली सफलता मिली, जब एल्गर के ग्लव्स पर लगकर गेंद सीधे विकेट कीपर के राहुल के हाथों पर चली गई और भारतीय टीम को शार्दुल ठाकुर ने सफलता दिला दी। कमाल की बल्लेबाजी करते हुए दो सौ सत्तासी गेंदों का सामना करने के बाद एक सौ पिचासी रनों की दमदार पारी खेलकर पेवलियन लौटे डीन एल्गर। कमाल की बल्लेबाजी रही इनकी, लेकिन इनके आउट होने के बाद नए बल्लेबाज क्रीज पर उतरे कोइटजे ने तो आते ही कमाल की बल्लेबाजी करते हुए रविचंद्रन अश्विन की गेंद पर एक शानदार चौके के साथ अपनी पारी का शानदार आगाज किया। तो इसके बाद दोस्तों यहाँ पर सत्तानवे ओवर डालवे वाले शार्दुल ठाकुर की गेंद पर भी गेराल्ड कोएत्ज़ी ने एक कमाल का चौका नटराजन शॉट खेलते हुए खेला और गेंद को चार रनों के लिए बाउंड्री लाइन के पार भेज दिया। तो इसके बाद इसी ओवर की पांचवी गेंद पर मार्को येंसन के बल्ले से भी डीप बैकवर्ड स्क्वायर लेग की तरफ एक और कमाल का छक्का देखने को मिला, जहां पर गेंद को उन्होंने सीधे स्टैंड में डिपॉजिट कर दिया। तो इसके बाद टीम इंडिया की तरफ से प्रसिद्ध कृष्णा ओवर डालने आए अट्ठानवा, तो उनके दूसरी गेंद पर शानदार परफॉर्मेंस करते हुए कोइटजे ने एक कमाल का छक्का जड़ दिया और गेंद को उन्होंने शानदार तरीके से लॉन्ग ऑन के ऊपर से बाउंड्री लाइन के पार भेज दिया। लेकिन इसके बाद सौवें ओवर की पहली गेंद पर रविचंद्रन अश्विन ने गेराल्ड कोएत्ज़ी को यहां पर सिराज के हाथों कैच करवा कर पेवलियन भेजा और भारतीय टीम को एक और सफलता दिला दी। गेराल्ड कोएत्ज़ी की हम बात करें तो 18 गेंदों पर 19 रन बनाकर वो पेवलियन लौटे। लेकिन इसके बाद दोस्तों आज के दिन के पहले सत्र का खेल समाप्त हुआ। तो इस पहले सत्र में साउथ अफ्रीका ने शानदार परफॉर्मेंस किया और उन्होंने इस पूरे सत्र में 34 ओवर में 136 रन बनाए और दो विकेट गंवाए। यह सत्र भी पूरी तरीके से साउथ अफ्रीका के नाम रहा। लेकिन फिलहाल मार्को येंसन बेहतर, तो वहीं पर कंगिसो रबाडा एक रन बनाकर क्रीज पर मौजूद हैं। तो वहीं पर इसके बाद दोस्तों आज के दूसरे सत्र में वहीं पर दोस्तों दूसरे सत्र में जब एक बार फिर दोनों टीमें उतरी तो यहाँ पर एक सौ एकवें ओवर की पांचवी गेंद पर जसप्रीत बुमराह ने बोल्ड करके पेवलियन भेजा कंगिसो रबाडा को और भारतीय टीम को आठवीं सफलता दिला दी जसप्रीत बुमराह ने। हम बात करें कंगिसो रबाडा की तो उन्होंने नौ गेंदों का सामना किया और सिर्फ एक रन बनाकर पेवलियन लौटे। तो वहीं पर इसके बाद दोस्तों मार्को येंसन ने एक और कमाल का शॉट जसप्रीत बुमराह की गेंद पर खेला सामने की तरफ, जब उन्होंने शानदार चौका जड़ा और इस चौके के साथ ही वो अपने स्कोर को 80 रनों के पार लेकर गए। लेकिन इसके बाद दोस्तों एक सौ नौवें ओवर की चौथी गेंद पर जसप्रीत बुमराह ने ही नांद्रे बर्गर को बोल्ड करके पेवलियन भेजा और साउथ अफ्रीका की टीम का नौवां विकेट चटका लिया। वहीं पर इसके बाद दोस्तों साउथ अफ्रीका के कप्तान तेम्बा बाउमा फिट नहीं थे तो वो बल्लेबाजी करने नहीं आए। तो यहाँ पर पूरी साउथ अफ्रीका की टीम 408 रनों पर ऑल आउट हो गई और एक रनों की बढ़त लेने में कामयाब हुई साउथ अफ्रीका की टीम। वहीं पर दूसरी पारी में भारतीय भारतीय टीम की तरफ से पारी की शुरुआत करने उतरे रोहित शर्मा और यशस्वी जायसवाल। इस बार तो उम्मीद थी कि ये दोनों टीम को शानदार शुरुआत दिलाएंगे, जिसका आगाज भी हुआ जब दूसरे ओवर की दूसरी गेंद पर नांद्रे बर्गर के एक बेहतरीन चौका कवर की तरफ लगाया यशस्वी जायसवाल ने। लेकिन दोस्तों इसके बाद जब उनसे एक और शानदार परफॉर्मेंस की उम्मीद थी कप्तान रोहित शर्मा से, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। और तीसरे ओवर की तीसरी गेंद पर कंगिसो रबाडा ने रोहित शर्मा को क्लीन बोल्ड करके पेविलियन भेजा और पहली सफलता दिला दी साउथ अफ्रीका की टीम को। रोहित शर्मा इस गेंद को बिल्कुल भी समझ नहीं पाए और कंगिसो रबाडा ने उनकी गिल्लियां उड़ा दी। उन्होंने आठ गेंदों का सामना किया और इस मुकाबले में वो अपना खाता भी नहीं खोल पाए। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर कंगिसो रबाडा ने शानदार गेंदबाजी जारी रखी, लेकिन इसी बीच पांचवें ओवर की तीसरी गेंद पर शुभमन गिल ने कंगिसो रबाडा की गेंद पर एक बेहतरीन चौका जड़ दिया और गेंद को बाउंड्री लाइन के पार भेजा मिड विकेट की तरफ। तो वहीं पर इसके बाद इसी ओवर की पांचवी गेंद पर एक और शानदार चौका मिड विकेट की तरफ ही देखने को मिला शुभमन गिल के बल्ले से। यह भी उनके बल्ले से निकला हुआ एक और कमाल का शॉट था। लेकिन इसके बाद दोस्तों छठवें ओवर में शानदार वापसी करवाई टीम की नांद्रे बर्गर ने और यहाँ पर यशस्वी जायसवाल को विकेट कीपर वेरेना के हाथों कैच कराकर पेविलियन भेज दिया और एक और सफलता यहाँ पर मिल गई यशस्वी जायसवाल के रूप में साउथ अफ्रीका की टीम को और नांद्रे बर्गर ने उन्हें पेविलियन भेज दिया। यशस्वी ने 18 गेंदों का सामना किया और पाँच रन बनाकर पेविलियन लौटे। वहीं पर इसके बाद दोस्तों नए बल्लेबाज विराट कोहली क्रीज पर उतरे, लेकिन इसी बीच सातवें ओवर की पहली गेंद पर एक और शानदार चौका देखने को मिला शुभमन गिल के बल्ले से, जब उन्होंने स्ट्रेट ड्राइव के जरिए गेंद को चार रनों के लिए बाउंड्री लाइन के पार भेजा। तो वहीं पर इसके बाद नांद्रे बर्गर के ओवर में भी उनके बल्ले से एक और शानदार चौका देखने को मिला। दसवें ओवर की चौथी गेंद पर एक और शानदार चौका शुभमन गिल ने जड़ दिया। तो इसके बाद विराट कोहली ने भी अपना खाता बारहवें ओवर की पहली गेंद पर मिड ऑफ की तरफ एक शानदार चौका लगाकर अपनी पारी का शानदार आगाज कर दिया। तो वहीं पर इसके बाद विराट का शानदार परफॉर्मेंस आगे भी जारी रहा और मार्को येंसन के इसी ओवर की चौथी गेंद पर भी उनके बल्ले से एक और शानदार चौका देखने को मिला। इस बार कवर पॉइंट की तरफ विराट कोहली ने कमाल का शॉट खेला और गेंद को बाउंड्री लाइन के पार भेज दिया। तो इसके बाद तेरहवें ओवर की पांचवी गेंद पर ग्रेलेट कोएट्जे गेंदबाजी करने आए तो उनकी गेंद पर भी स्क्वायर लेग की तरफ शानदार चौका विराट के बल्ले से देखने को मिला। यह भी एक बेहतरीन शॉट था। लेकिन इसके बाद दोस्तों शुभमन गिल बेहतरीन परफॉर्मेंस कर रहे थे और उनका शानदार परफॉर्मेंस जारी था। लेकिन इसी बीच चौदहवें ओवर की आखिरी गेंद पर मार्को येंसन ने उनको एक यॉर्कर गेंद पर बोल्ड करके पेविलियन भेजा और एक और सफलता यहां पर दिला दी साउथ अफ्रीका की टीम को। हम बात करें शुभमन गिल की तो सैंतीस गेंदों पर छब्बीस रन बनाकर वो पेविलियन लौटे। तो इसके बाद दोस्तों यहाँ पर पंद्रहवें ओवर की पांचवी गेंद पर ग्रेलेट कोइजे की गेंद पर विराट कोहली ने एक और कमाल का शॉट खेला ड्राइव के जरिए और इस बार उन्होंने गेंद को बाउंड्री लाइन के पार भेज दिया और एक और चौका इनके ओवर में जड़ दिया। तो वहीं पर इसके बाद सोलहवें ओवर की तीसरी गेंद पर भी मार्को येंसन की गेंद पर शानदार बल्लेबाजी करते हुए श्रेयस अय्यर ने एक फ्लिक शॉट के जरिए डीप स्क्वायर लेग की तरफ एक और शानदार चौका जड़ दिया।
ये भी कमाल का शॉट था। लेकिन इसी के साथ चाय काल का ऐलान भी हो गया और भारतीय टीम ने 16 ओवर में बासठ रन बना लिए तीन विकेट के नुकसान पर। लेकिन भारतीय टीम अभी तक इस टेस्ट मुकाबले में एक भी सत्तर को अपने नाम नहीं कर पाई और तीसरे दिन के चाय के ब्रेक के समय तक भारतीय टीम 101 रन पीछे थी अभी भी, और लेकिन भारत के लिए कोहली और अय्यर क्रीज पर जरूर मौजूद थे। तो वहीं पर दोस्तों चायकाल के बाद श्रेयस अय्यर और विराट कोहली एक बार फिर क्रीज पर उतरे, लेकिन दोस्तों यहां पर एक शानदार चौके के साथ बेहतरीन आगाज किया विराट कोहली ने और बेहतरीन चौका उनके बल्ले से देखने को मिला बिहाइंड the square. लेकिन इसके बाद दोस्तों भारतीय टीम को एक और करारा झटका दिया अठारहवें ओवर की पांचवीं गेंद पर मार्को येंसन ने, जहां पर उन्होंने श्रेयस अय्यर को बोल्ड करके पेविलियन भेज दिया और एक और सफलता साउथ अफ्रीका की टीम की झोली में डाल दी। हम बात करें श्रेयस अय्यर की तो उन्होंने बारह गेंदों का सामना किया और सिर्फ छह रन बनाकर वो पेविलियन लौटे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर विराट कोहली के बल्ले से एक कमाल का छक्का उन्नीसवें ओवर की तीसरी गेंद पर देखने को मिला, जब उन्होंने बैकहैंड से शानदार गेंद को स्क्वायर के ऊपर से छह रनों के लिए बाउंड्री लाइन के पार भेज दिया। तो इसके बाद दोस्तों बीसवें ओवर की पांचवीं गेंद पर भी एक कमाल का चौका के एल राहुल के बल्ले से भी देखने को मिला, जहां पर उन्होंने शानदार तरीके से कवर पॉइंट की तरफ गेंद को चार रनों के लिए बाउंड्री लाइन के पार भेज दिया। तो वहीं पर इसके बाद दोस्तों इक्कीसवें ओवर की पहली गेंद पर भी एक बार फिर शानदार परफॉर्मेंस करते हुए विराट कोहली ने कोटजे की गेंद को मिड विकेट बाउंड्री लाइन के पार भेज दिया और एक और शानदार चौका उनके बल्ले से देखने को मिला। तो वहीं पर इसी ओवर की आखिरी गेंद पर भी उनके बल्ले से एक और शानदार शॉट देखने को मिला और इस बार उन्होंने एक फ्लिक शॉट के जरिए बिहाइंड the square गेंद को चार रनों के लिए बाउंड्री लाइन के पार भेज दिया। लेकिन इसके बाद दोस्तों छब्बीसवें ओवर की पांचवीं गेंद पर नांद्रे बर्गर ने के एल राहुल को एडन मार्करम के हाथों कैच करवाकर पेविलियन भेज दिया और भारतीय टीम को एक और करारा झटका लगा। इस मुकाबले की इस पारी में के एल राहुल चौबीस गेंदों पर चार रन बनाकर पेविलियन लौटे। तो इसकी अगली ही गेंद पर नांद्रे बर्गर ने रविचंद्रन अश्विन को भी बेडिंघम के हाथों कैच कराकर पेविलियन भेजा और एक और करारा झटका भारतीय टीम को लगा। रविचंद्रन अश्विन से उम्मीद थी, लेकिन वो पहली ही गेंद पर अपना कैच बेडिंघम को थमा बैठे और इस मुकाबले में गोल्डन डक पर आउट हुए। तो वहीं पर इसके बाद दोस्तों विराट कोहली ने शानदार परफॉर्मेंस करते हुए अट्ठाईसवें ओवर की तीसरी गेंद पर एक कमाल का चौका मिडॉन की तरफ लगाया और इस चौके के साथ ही उन्होंने शानदार बल्लेबाजी करते हुए अपना बेहतरीन अर्धशतक पूरा कर लिया। कमाल की बल्लेबाजी रही विराट की। वहीं पर इसके बाद दोस्तों शार्दुल ठाकुर अच्छी बल्लेबाजी जरूर कर सकते थे, लेकिन उनतीसवें ओवर की तीसरी गेंद पर कंगिसो रबाडा ने उन्हें भी बेडिंघम के हाथों ही कैच कराकर पेविलियन भेजा। शार्दुल ठाकुर ने आठ गेंदों का सामना किया और सिर्फ दो रन बनाकर पेविलियन लौटे। इसी बीच तीसवें ओवर की तीसरी गेंद पर नांद्रे बर्गर के एक कमाल का चौका विराट कोहली के बल्ले से देखने को मिला, जहां पर उन्होंने पुल शॉट खेलते हुए गेंद को चार रनों के लिए भेजा। लेकिन इसके बाद दोस्तों इकतीसवें ओवर की दूसरी गेंद पर विराट कोहली दो रन लेना चाहते थे, लेकिन यहाँ पर उनसे गलती हुई और जसप्रीत बुमराह के रूप में भारतीय टीम ने रनआउट के रूप में एक और विकेट गंवाया। जसप्रीत बुमराह अच्छी साथ दे सकते थे विराट कोहली का, लेकिन वो रनआउट होकर पेविलियन लौटे और पाँच गेंदों पर शून्य पर ही वो चलते बने। इसके बाद दोस्तों इकतीसवें ओवर की पांचवी गेंद पर कगिसो रबाडा की गेंद पर एक और शानदार चौका विराट कोहली के बल्ले से देखने को मिला। तो इसके बाद मोहम्मद सिराज ने भी एक कमाल का चौका लगाया, लेकिन बत्तीसवें ओवर की पांचवी गेंद पर नांद्रे बर्गर ने भी मोहम्मद सिराज को भी चलता किया। वेराना ने कैच पकड़ा विकेट के पीछे और वो चलते बने। पाँच गेंदों पर चार रन बनाकर सिराज भी आउट हो गए। तो इसके बाद विराट कोहली के पास एकमात्र मौका था चौके छक्के लगाने का, तो उन्होंने चौंतीसवें ओवर की पहली व दूसरी गेंद पर दो बेहतरीन चौके जड़े, लेकिन इसके बाद पैंतीसवें ओवर की पहली गेंद पर वो एक और बड़ा शॉट खेलना चाहते थे मार्को येंसन की गेंद पर, लेकिन कगिसो रबाडा के कमाल के कैच ने उनकी पारी को समाप्त किया और भारतीय टीम मात्र चौंतीस पॉइंट एक ओवर में ही एक सौ इकतीस रनों पर ऑल आउट हो गई और इस मुकाबले में टीम इंडिया को एक पारी व बत्तीस रनों से शर्मनाक हार का सामना करना पड़ा। तो दोस्तों आपके हिसाब से भारतीय टीम की हार का सबसे बड़ा कारण क्या रहा है, आप हमें कमेंट में जरूर बताएं और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें। धन्यवाद।